हेलो, वेलकम, स्वागत है आज के इस वीडियो में, आज के इस वीडियो में हम बताने वाले हैं वैतुतर रसायन, जो की अध्याय नमबर तीन है, इसमें वो कौन से most important question है, उसके बारे में हम देने वाले हैं, साथ में उसके हल भी देने वाले हैं, तो ज्यादतर आप बात कर तो वैतुतर रसायन में कोई भी numerical से नहीं पूछा जाता है, इसमें जो भी theoretical part पूछे जाते हैं, उस question को मैं यहाँ पे include कर दिया हूँ, उसके बित्व solution के साथ, तो चलिए देर ना करते हुए हम वीडियो को सुरू करते हैं हलो, वेलकम, स्वागत है आपका, यहाँ पे हम बताएंगे chemistry class 12, वैदूत रसायन, जो कि chapter 3 से लिया जा रहा है, और यह live study में अभी करा रहा था, बट live study से मैं रोग दिया हूँ, क्योंकि बहुत जादा network problem हो रही थी, इसकी वज़े से मैं live session को रोग दिया हूँ, और इसक इसका answer भी दिया था, तो पहला question आप ध्यान से देख लिजिए, और उस question का answer चार option में दिया गया था, और बहुत लोगों ने इसका answer भी दिया था, जो answer है, magnesium 2+, तो यह हो गया इस question का answer, question देख लिजिए, उसका answer है, लेकिन second question में जब बढ़ा, तो यहाँ पर भी बहुत ल answer है, number 3, semi-inverse, ohm-inverse, यह हो गया तो पहुभी खल्पी most important question, जो वैदुतरसान अध्याय 3 से लिया गया है, चलिए आगे की question हम बता देते हैं, अगला question है, question number 3, कोलराउस का नियम क्या है, अब कोलराउस का नियम जो है, यह most important question क्यों है, चलिए हम बता देते हैं, कि यह कितन 16, 17, 18, 1, 2, 3, 4, 5, यह 5 सार वो भी लगातार पुझा गया कहीं gap नहीं है, इसकी वज़े से यह most important question है, आपको कितना लिखना चाहिए, बोड एक्जाम में, इसके लिए मैं यहापे लिख दिया हूँ, आप देख लिजे क्या लिखना है आपको, लिखना है, इस नियम के अन होती है, यती प्रतियक चालकता पद को विद्दूत अवघट सूत्र में उपस्थित संगत आयनों की संख्या से गुड़ा किया जाए, तब हमें यह प्राप्त होता है, ठीक, इसका अगर पीडिया फाइल अगर पाना चाहते है, तो आपको डिस्क्रिप्शन में इसका पी दूती नियम हमें लिखना है, तो दूती नियम क्या है, मैं इसको भी बता देता हूँ, तो इसका उत्तर है, जितना आपको लिखना है, उतना मैंने लिख दिया उसके अनुसार, और अपने बुक से भी कुछ इंक्लूट करके आप इसे लिख सकते हैं, इस नियम के अनुसा जब स्रेडी क्रम में जुड़े बीभिन विद्दूत अब घट्योग क्यों बिलियन में समान मातर में विद्दूत प्रवाहित की जाती है, तो मुक्ट इलेक्ट्रोडों पर मुक्ट या एकत्रित पदार्थों के द्रब्यमान उनके तुल्यांकी भारों के समानुपाती होते हैं देखिए ये सारे के सारे theoretical पाट है इसलिए इसमें हमें लिखना पड़ा कि आपको कितना लिखा जाता है अगर ये numerical से होता तो मैं आपको अच्छा से लिख कर समझाता कि किस प्रकार से ये हो सकता है अगला देखिए most important question क्या है वो है मानक इलेक्ट्रोड बिभाव क्या है इलेक्ट्रोड बिभाव E और मानक इलेक्ट्रोड बिभाव में संबंध लिखिए अब इन दोनों में संबंध क्या है अगर ये संबंध पाना चाहते है इसका video फल मैंने description में दे दिया है कि इसका answer क्या है तो चलिए देख लिजे उसका answer क्या है इसका answer है माना किसी धातु की छड़ को 25 degree centigrade पर एक molar धातु आयन सांदरता की billion में डुबोने पर धातु वा बिलियन के मद जो बिभुवांतर उत्पन होता है उसे धातु का माना कि लेक्ट्रोड बिभौ ये कहते हैं ठीक जी? तो क्या करना है? जितने भासा में आपको लिखना है जितने word में लिखना है उतना ही मैंने यापे लिखकर आपको दिखा दिया है कि आपको कि कौन से समिक्रड कहते हैं इसे नेंस के समिक्रड भी हम इसे कहते हैं ठीक अब नेंस का समिक्रड क्या है ये समिक्रड है इस समिक्रड को अभी नोट कर सकते हैं क्यूंकि मानक इलक्ट्रोड भीभा में सबसे मुश्ट इंपॉर्टन चीजे ये पूछी जाती है ठीक अगला को अगर आपको description नहीं पता है तो आप जहां पर comment करते हैं सबसे top comment पर भी आपको उसका link दे दिया जाएगा वहां पर भी click करके आप उसे download करके अपने mobile में पढ़ सकते हैं तो आपको बता दे यहां पर मैं करीब 5-6 question बताया जो वैदुत रसान अध्याय नमर 3 के लिए है तो अध्याय तीन में मातर 5-6 question ऐसे important है जो आपके लिए महतपूर है तो आज के लिए बस इतना ही मिलते हैं अगले वीडियो में अगले चेप्टर के साथ तब तक के लिए जैहिन जैदारत